सब्सक्राइब करें हमारी यूटूब चानल को और इस बेल आइकन को दबाएं ताके हमारी वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले आर्थिक संकट के दौर से गुजर रहे NBFC सेक्टर में कठित तौर पर हजारों कडों रुपे का एक और घोटाला सामने आया है वेब पोर्टल कोबरा पोस्ट की एक रिपोर्ट में दिवान हाउसिंग फाइनेंस कॉर्परेशन लिमिटेट द्वारा हजारों कडों रुपे का फर्दी वाड़ा करने का दावा किया गया है रिपोर्ट की माने तो DHFL ने फर्दी कम्पनियों के जरिये 31,000 कडों रुपे का फ्रॉट किया है रिपोर्ट के सारवजनिक होते ही DHFL के शेर में 8 फीसद तक की गिरावट दर्च की गई बता दे Reserve Bank of India ने NBFC को लेकर बेहत सक्त प्रावधान कर दिये सरकार की ओर से लगतार नियमों में डील देने का दवाब डाला जा रहा है DHFL ने फर्दी कम्पनियों के जरिये 1000 कडों रुपे का चूना लगाया है कोब्रा पोस्ट की रिपोर्ट में कम्पनी के प्रमोटर्स पर इस राशी से नीजी संपत्ति अरजित करने का आरोप लगाया गया है इसके अनुसार DHFL ने पहले शिल कंपनियों को करजा दिया और बाद में ये राशी वापस फाइनेंस कंपनी के प्रमोटर्स के पास आ गया इस तरीके से NBFC फर्म ने 31,000 कड़ो रुपे का फर्दिवाडा किया बताया जाता है कि हाउसिंग फिनांस कंपनी के प्रमोटर्स ने इस राशी से भारत के अलावाद दुबई, इंगलाइन, मौरेशियस और श्री लंका जैसे देशों में प्रॉपटी खरी दी कपिल वादवान, अरूना वादवान और धीरज वादवान DHFL के प्रमोटर्स हैं वेब पोर्टल की रिपोर्ट में DHFL के माली को द्वारा फर्जी वाड़ा करने के लिए दरजनो शेल कंपनियां बनाने का दावा किया गया है इसके अनुसार इन मुखोटा कंपनियों को गठित कर उसे समू में बाट दिया गया इन में से कुछ कंपनियां तो एक ही पते से काम कर रही है साथी इसे निर्देशकों का एक ही ग्रुप संचालित भी कर रहा है सारवजनिक तोर पर उपलब दस्तावेज की चानबीन से पता चला हजारों कड़ों रुपे के फर्जिवारा को गुप्त रखने के लिए शेल कंपनियों का ओडिट भी ओडिटर्स के एक ही समू से कराया गया कंपनिय मामलों के मंत्राले के समक्ष किसी भी तरह की शर्तों का उलेखन किये बगैर इन कंपनियों में डियेचेफल के 21,477 रुपे का निवेश कर दिया गया